आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूँ जन्मास्ट मी स्पेशल अपने प्यारे लड्डू को पाल जी की फेवरेट मेवा पाग तो उनी का प्रिय मेवा पाग आज हम बिलकुल आसान तरीके से स्टेप बाई स्टेप और परफेक्ट रेशो के साथ मैं आपको बताऊंगी जिससे की आपका पाग भी बिलकुल परफेक्ट एकदम स्वाधिस्ट बने जो म्भू में घुल जाए और इस मेवा पाग की खासपत ये होती है किसे आप महीने वर रख सकते हैं बिलकुल खराब नहीं होता बिना मावा बिना मिल्क पाउडर बिना कंडनेंस मिल्क एकदम शुद्ध सरल तरीके से तो चलिए शुरू करते हैं हाई एबरीवन मैं हूँ पारूल कुक्वित पारूल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी लोगों से निवेधन है कि आगर आपको मेरे वीडियो अच्छे रखते हो तो प्लीज प्लीज लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइ गी को हमें हलका ही गरम करना है यहां मैंने लिया है खाने वाला दो बड़े चमच गोंद गोंद जैसे डिंक भी कहा जाता है किसी भी पंसारी की दुकान ये सुपर स्टोर पर आपको यह आसानी से मिल जाएगा तो इस चमच से मैंने दो चमच लिया है तो हलके गरम तेल मे सबसे पहले गोन को सेकेंगे, इसको आपको लो फ्लेम पर ही करना है, वरना गोन अंदर से कच्छा ही रह जाएगा, अगर आपने कल्दी से भी हाई फ्लेम पर कर दिया, तो देखे गोन इस तरह से फूलने लगा, बहुत ही जल्दी सिख जाता है, सारा एक प्रेट पर हम निक जाए बादम भी बढ़िया रोस्ट हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं, हलकी से चटकनसी भी आ गई है, बहुत जादा हम नहीं करेंगे, वरना ये काले पढ़ जाएंगे, और हलके से कडवे पन पर आ जाएंगे, तो बस इसको भी प्लेट पर निकाल लेते हैं, और य नहीं रूस्ट करेंगे, इसी घी में हम फ्राइ करेंगे मखाने, यहां मैंने मखाने लिए हैं एक कप, जैसको आप लोटस सीट्स भी कहते हैं, बहुत ही हैल्दी, और खाने में भी बहुत ही साधिस लगते हैं, लो फ्लेम पर इसको भी हलका से शेक लेंगे इस तरह से, हमारे बढ़िया से भुन रहे हैं, तो इसको भी निकाल लेते हैं, अब उसी पचवे घी में हम फ्राइ करेंगे मैलन सीट्स यानि की खर्बुजे के बीच, जैसे हम मिंगी भी बोलते हैं, तो यह मैंने ली है आदा कप, यह भी इन दिनों आपको आसानी से किसी भी जाएगी, फ्लेम को यहां थोड़ सा मीडियम कर देंगे और खर्बुजे के बीच को भी बिलकुल इसी तरीके से भूनेंगे, बिलकुल इस तरह से आपको हलकी सी आवाज आएगी इनके चटकने की, इसका मतलब खर्बुजे के बीच बढ़िया भुल रहे हैं, सभी चीज सारे ड्राइफूट्स हो, तब मजाई को और है, अब फ्लेम को बिलकुल लो कर दें, बस आपको एक मिनट भूना है, गैस को मैंने ओफ कर दिया है, और इस तरह हलका सा चलाते रहे, देखिए मैं दिखा देती हूँ, इस तरीके का आपको सूखा नारियल मिल जाएगा, जि इस कड़ाई में पाक बनाने के लिए हम बनाएगे चाशनी, यानि शुगर सिरब, तो उसके लिए मैं ले रही हूँ, दो कप चीनी, एक कप सेट करें, उसी आप दो कप लें, एक कप, दो कप, और इसमें हम डालेंगे उसी कप से एक कप पानी, मीडियम फ्लेम पर इस तरह चलाते हुए हम चीनी को बढ़िया से घुले देंगे, और इसकी एक परफेक्ट चाशनी तयार करेंगे, जब तक हमारी चीनी घुल रही है, हम फटा फट से इन चीजों को करश कर लेते हैं, यानि हमें इनको हल्का दरदरा उपना होगा, तो सबसे पहले आप ले मखाने, स अभी चीजें बहुत ही जल्दी दरदर इसी यूही हो जाती है, तो एक ले ले आप क्रशर में और रहल ऊटा-बोटा लेंगे, बस दरदरा करना है, बहुत ही जल्दी यह तूटच जाते, तेंस59 हैं और साथ की साथ. है उत. हम और बढ़ी एक लंबे तार की चाष्नी चाहिए चाष्नी भी लग बहग बिलकुल तयार है यह से आप इस तरह से हाथ की बीच में रखकर देखें हलक असा थंडा होने दें और फिर देखिए इस तरह दबाईए यह देखिए इसमें यह खिचाब सा है तार मन रहा है लंबा बस हमें चाशनी को इसी कंसिस्टेंसी का तयार करना है इसे स्टेच पर आप फ्लेम को बिल्कुल कर दें यह देखिए मैं आपको पास्ते दिखा रही हूं इस स्टेच पर मैस में डाल रही हूं आदा चोटी चंबच इलाइची पाउडर इसको डालना बिल्कुल ऑप्शनल है और आप हम गैस को बिल्कुल आफ कर देंगे गरम चाशनी में हम सारा जो मारा मिक्स हमने भी दयार कियाता नारियल और बेवा का सब इसमें दीरे-दीरे करके मिक्स करते जाएंगे इसे बनाना बहुत ही आसान है और यह इतना स्वाधिस्ट होता है खास बात इस पाक की यह है घर में सब ही को पसंद आता है और आगर आपके बच्चे कहीं बहार रहते हैं तो आप उन इस तरह से इसने कड़ाई के छोड़ना भी शुरू कर दिया तो पस एक ही मिनट हमें इस तरह से मिक्स करना है तो मैं गैस को आफ कर देती हूं अब आप लें मेवा पाग यानि मेवा कटली जमाने के लिए एक स्टील की प्लेट थोड़े से घी से उसको हम कर लेंगे पूर आसा कार्णिश कर रही हूं ग्रेटर पिस्ता से पिस्ता को मैंने इस तरह से बारी कद्दुकस कर लिया है इसे लुकिंग बहुत सुंदर आती है इसको डालना बिल्कुल ऑप्शनल है और यह देखिए हमारा मेवा पाग यानि ड्राय फूट्स बर्पी कितनी सुंदर लग यह देखिए मैंने इसको स्कुएर पीसेस में कट कर लिया है और यह कितनी सुंदर लग रही है अब इसको थोड़ी देर इसी तरह सेट उने देंगे उसके बार हम इसको साफ करेंगे बहुत ही जल्दी यह सेट हो जाती है फ्रिस में रखने की आपको अवशकता नहीं है औ आप एक चाकू की मदद से थोड़ा पहले साइट को पोर्शन अलग कर लें पॉफेक्ट यह देखिए कितना बड़िया हमारा मेवा पांग जमा है एक दम शेप में निकलाया यह देखिए कितना पर्फेक्ट बना है ऐसा नहीं है कि बहुत जादा बिखरा बिखरा बना है यह हमने बहुत जादा हाइट कर दिया एक तम पाफेक्ट कंसिस्टेंसिया कितना अच्छा लग रहा है खाने में तो यह है टेस्टी और बहुत है था हैल्दी भी तो इसी तरह से हम सारे बागी के पीसे को भी अलग कर लेंगे दीरे दीरे देखिए हमने हलक गरम किया था तो देकें कितनी आसानी से एक एक पीस निकलते जा रहा है यह देखिए बहुत ही बढ़िया आप देख सकते है कि कितना अच्छा इसका टेक्श्चर और कितना बढ़िया यह लग रहा है तो सोचिए खाने में कितना स्वाधिस्ट होगा तो सभी पीसे को इसी तरह से अनक् तो ये लीजिए बिलकुल तयार है हमारा जन्मास्ट मी का बहुत बहुत टेस्टी प्रशाद मेवा पाग इस तरह से जरूर बनाईए आप देख सकते हैं कितना सुन्दर स्वादिस्ट हमारा मेवा पाग तयार हुआ है जितना ये देखने में सुन्दर है खाने में भी बहुत बहुत टेस्टी हेल्दी खास बात पूरा एक महीने से भी जादा ये चल जाता है बिलकुल खराब नहीं होगा अगर आप कोई मिठाई बहार भेजना चाहते हैं अपने बच्चों के पास भेजना चाहते हैं तो बिलकुल परफेक्ट मिठाई है क्योंकि ये जल्दी बिलकुल खराब नहीं होती खाने में बहुत ही तेस्टी लगती है सबको पसंद आती है और हमारे प्यारे लड्डू शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी तरह अपना प्यार मुझे इस्टाग्राम फेस्बुक पर भी जरूर दें सभी रसिपीस की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट कुक्वित पारूल डोट कॉम पर देख सकते हैं थैंक्यू पर वाचिंग कुक्वित पारूल जै हिन जै भारूट